जै गंगे मता दोस्तों एक बार फिर से आप सभी का मुकेश सेल्प में स्वागत है दोस्तों आज की इस वीडियो में हम एक बार फिर से हरकी पैड़ी चलेंगे और हरकी पैड़ी के जो ताजा द्रस से हैं वो दिखाएंगे और अभी मैं इस समय गव घाट के पास हूँ और यहां से होते हुए हरकी पैड़ी के जो प्रमुक घाट है वहाँ पर चलेंगे और उसके साथ साथ मागंगे के दर्सन करेंगे और जैसा कि आज देखने में आ रहा है कि हरकी पैड़ी के आसपास के जो घाट हैं वो पूरी तरह से खाली हैं और उसका असर भी हो रहा है ठंड बढ़ चुकी है और जैसा मैंने कई बार आपको बताया है कि ठंड के दिनों में जो सिधालों की संख्या है वो बहुत ही ज़्यादा कम हो जाती है और आज धूब भी नहीं निकली और लबबग 10 बज़े हैं इस समय तो मैं आपको लेकर चलता हूँ जो हरकी पैड़ी के प्रमुक घाट है तो वीडियो को पूरा जरूर देखें इसी तरह कि अगर आप और वीडियो देखना चाहते हैं मागंगे के दर्सन करना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें तो दोस्तों सबसे पहले आप देख सकते हैं सामने आपको जो घाट दिख रहा है वो सिव घाट है और मैं इस समय गव घाट के पास हूँ और मागंगे की निर्मल जलधारा लगाता निरंतर वै रही है तो अब चलते हैं जो प्रमुक घाट हैं और मैं आपको जल के बिलकुल पास मिले चलूँगा और मागंगे के दर्शन बिलकुल सही से कराऊंगा आपको अच्छा लगेगा तो दोस्तों अब आप सुभास घाट के ताजा द्रश से देख सकते हैं जो घाट है यह सुभास घाट है जो की नाई घाट और कह सकते हैं गव घाट के बीच में पड़ता है तो दोस्तों इस समय आप यहाँ पर मागंगे के दर्शन कर सकते हैं भागिर्थी सेथ के बिलकुल पास में मैं इस समय हूँ और यहाँ पर आप देख सकते हैं जो जल की धारा है बहुत ही अच्छे अपने निरंतर वेक से लगातार बह रही है और यह दर्श देखकर बहुत ही अच्छा लगा तो मैंने सुचा क्यों न आपको यह दर्शन कराए जाएं दोस्तों मैं आपको बताना चाहूँगा एक बार फिर से कोरोना की गाइडलाइन्स जो है वो चेंज हो चुकी है हरिद्वार आने के लिए एक सक्त नियम हो गए है और चेकिंग बहुत ज़्यादा बढ़ चुकी है जहां पहले 16 जगे चेकिंग होती थी अब लगबक 36-37 जगे हरिद्वार के वार्डर में, रेलवेय स्टेशन में, बस स्टेंड में सभी जगे करोना की जो टेस्टिंग है वो बढ़ा दी गई है और सभी आप सभी जामते हैं कि ओमिक्रॉन जो संक्रमन है वो और भी ज्यादा खतरनाक है इसकी जो फैलने की जो छमता कह सकते हैं वो बहुत ही तेज है और इसी वज़े से पूरा जो वर्ड है एक तरह से हुई है और उसके बाद प्रदेश सरकार भी करोना की जो नियमों है उनमें बदलाव किया है अगर आप हरिद्वार इसी केस आना चाहते हैं तो उसके लिए आपको भी दोनों वैक्शिन तो कम से कम लगवा ही ले और यह मानगी चले कि आपका कहीं न कहीं रैंडम हैं तो आप इस समय यात्रा ना करें क्योंकि आपकी जिंद्गी समाज आपकी परिवार की जिंद्गी बहुत ही जरूरी है सफर या यात्रा तो आप बाद में भी कर सकते हैं और दोस्तों अब अब मैं पहुँच चुका हूँ नाई घाट में नाई घाट के सुंदर दस बचकर पंद्रा मिनट हो रहे हैं और अभी तक जो सूरु भगवान हैं उनके दर्सन नहीं हुए हैं और ठंड काफी ज्यादा है और ऐसे में सिध्धालू गंगा जल में इसनान कर रहे हैं और इस समय ऐसे भी जो गंगा जल है बहुत ही ज्यादा ठंडा होता है क्योंकि दिसंबर का महीना हो या जनवरी का गंगा जल बहुत ही ज्यादा ठंडा मिलता है अब चलते हैं आगे जो ब्रह्मकुन घाट है वहाँ पर मैं आप सभी को लेकर चलता हूं मागंगे के दर्शन कराएंगे और उसके साथ साथ वहाँ पर देखेंगे कि इसे धालवों की क्या कितनी हैं दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं गंगा जल का जो फ्लो है बहुत ही तेज है और कितना अच्छा लग रहा है यहाँ पर जो जल का फ्लो देखकर और अब मैं आपको मंसा देवी मंदिर के दर्शन कराऊंगा उच्छे पहाडों में मां मंसा देवी का भव्व मंदिर है तो कमेंट में जै मंसा मता जरूर लिखें यह है हरिद्वार का क्या सकते हैं सबसे प्रिसिद्ध मंदिर मंसा देवी मंदिर दोस्तो अब मैं आपको जो नाइघाट के सामने मागंगे की चोड़ी जल धारा है। वहां पर आप धनुस पूल के दर्रस से देख सकते हैं और यहां पर जो चोड़ी धारा है यहां के दर्स से भी देख सकते हैं। आज धूप नहीं निकली है तो ठंड जरूर है लेकिन जो व्यूँ है जो द्रस्य है और भी अच्छे हो जाते हैं दोस्तो अब मैं ब्रह्मकुंड घाट के बिलकुल सामने हूँ और आप जो द्रस्य देख रहे हैं ये ब्रह्मकुंड घाट के सुन्दर द्रस्य हैं और आप देख सकते हैं ब्रह्मकुंड घाट में भी जो स्रिधालों की संक्या है बहुत दीक कम है और सामने जहां पर बहुत सारे स्रिधाल उश्नान करते हैं वहां पर भी आप देख सकते हैं कुछी लोग आपको दिख रहे होंगे अब मैं आपको घंटागर घाट के दिरस से दिखाना चाहूँगा घंटागर घाट में भी काफी ज़्यादा से धाल उश्नान करते हैं लेकिन आज क्या सकते हैं कि घंटागर घाट एक तरह से खाली है कुछी लोग है और यहाँ पर आप देख सकते हैं घंटागर घाट में घड़ी लगी हुई है और जो टाइम है वो लगबग 10 बच कर 20 मिनट होने वाले हैं तो सुबह सुबह मागंगे के दिव्वे दरसन आप कर रहे हैं और सेकंड दिसंबर की ये वीडियो है दोस्तों अब चलते हैं मालवी घाट और महिला घाट की ओर दोस्तों ये है मालवी घाट मालवी घाट में भी आपको बहुत कम स्रिधालू देख रहे होंगे घाट एक तरह से कह सकते हैं खाली है और महिला घाट में भी बहुत ही कम सिर्धालू है सबसे ज़्यादा जो इसनान करने वालों की संख्या होती है वो महिला घाट में होती है लेकिन आज आप देख सकते हैं महिला घाट में गिने चुने ही सिर्धालू इसनान कर रहे हैं और ऐसा भी हो सकता है कि इस धालू ठंड की वज़े से जहां पर रुके हुए हैं होटल या धर्मसाला या आसरम में वहां से ना निकले हों क्योंकि आज धूप भी नहीं निकली है और आप चलते हैं मागंगे के बिल्कुल जल के समीब और वहां पर मैं आपको हाथों में गंगा जल लेकर दर्सन कराता हूँ आपको पूरी तरह से ऐसा मैसूस होगा कि मानु आप छुद यहां पर मौश्दूद हो और मागंगे के दर्सन कर रहे हूँ तो दोस्तों अब मैं बिल्कुल गंगा जल के समीब पहुँच चुका हूँ और आप सभी यहाँ पर मा गंगे के जल के दर्शन कर सकते हैं अब देख सकते हैं मेरे हाथों में जल है और पुरी तरह से जल जो है क्लियर है ट्रांस्पाइंडर इस समय जल आपको दिख रहा होगा जल में जो रेट की मात्रा है बिल्कुल भी नहीं है तो आप कमेंट में जै गंगे माता जरूर लिखें तो दोस्तों उमीद करते हैं आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी मागंगे के आपने दर्शन सही से कर लिये होंगे और हर की पैड़ी के जो वर्तमान द्रसे हैं वो भी आपने सही से देखे होंगे तो वीडियो को लाइक करने के साथ आगे सेर जरूर करें इस तरह की वीडियो को आगे सेर जरूर किया करें ताकि आपके साथ और भी जो लोग हैं वो दर्शन कर सकें तो फिर मिलते हैं ऐसी एक और वीडियो के साथ आप सभी अपना ख्याल रखें जै हिंद जै गंगे माता